He is inspiring and he is inspired, दोनों में क्या डिफरेंस है? चलिए मैं आपको बताती हूँ। He is inspiring, इसका क्या मतलब हुआ कि वो जो पर्सन है, जो व्यक्ति है, वो इंस्पायरिंग व्यक्ति है, ठीक है, उससे लोग इंस्पायर हो सकते हैं। और जो दूसरा सेंटेंस है he is inspired, इसका क्या मतलब हुआ कि वो किसी चीज से इंस्पायर्ड हुआ है। तो दोनों में जो मेन डिफरेंस है वो है एडजेक्टिव का, ठीक है। एडजेक्टिव क्या होता है? विशेषण, जो कि संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है, है ना। A word that describe noun और प्रोनाउन। अब जो एडजेक्टिव है वो दो प्रकार से बनते हैं। सबसे पहले ईडी ऐड करके, ठीक है, और दूसरा होता है आईएनजी ऐड करके। जब हम ईडी ऐड करते हैं, जैसे इंस्पायर्ड, बोर्ड, मोटिवेटेड, तो ये क्या बता रहा है? ये बता रहा है कि उस समय वो व्यक्ति फील कैसा कर रहा है, इमोशंस बता रहा है, है ना। लेकिन अगर हम आईएनजी लगा देते हैं तो वो क्या व्यक्त करता है उस व्यक्ति का कैरेक्टर, कि वो व्यक्ति है कैसा। He is boring, मतलब वो बोरिंग है। He is inspiring, he is motivating, right. तो यहाँ पर हमें क्या पता चलता है? व्यक्ति का व्यक्तित्व पता चलता है।